कूदे जो पीएससी में होगे बाबा, दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
नमस्कार, कैसे हैं आप सब? Competition Community के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। cgpsc दो हज़ार तेईस prelims परीक्षा को ध्यान में रखते हुए जो हमने टॉप एमसीक्यू की श्रृंखला स्टार्ट की है, उसके अंतर्गत आज छत्तीसगढ़ के जनजाति के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक आज लेके आया हूं मैं। आपको दिख डिस्प्ले पे दिख रहा होगा। आज अपन पढ़ने वाले हैं छत्तीसगढ़ में चित्रकला चित्रकला पेंटिंग्स के बारे में और साथ ही साथ जो शिल्पकला है क्राफ्ट के बारे में अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो जानना आज का जो हमारा प्रश्न रहेंगे, जो एमसीक्यू रहेंगे, वो चित्रकला और शिल्पकला पे क्या रहेंगे, बेस्ड रहेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान देना, मैं चित्रकला और शिल्पकला की बात कर बात कर बात अगर करता हूं तो पहले हमारे पास कला, कला में पहले अपन बात करते हैं चित्रकला की बात करते हैं, पेंटिंग्स की बात करते हैं, और सेकंड अपन बात करेंगे शिल्पकला की बात करते हैं, ठीक है। चित्रकला और शिल्पकला पहले मैं बेसिक बता देता हूं, उसके बाद अपन क्या करेंगे बेटा, इसका जितना भी महत्वपूर्ण एमसीक्यू है ना उसको अपन करते हैं, ठीक है ना। अब देखो, अगर देखा जाए सबसे बड़ा चित्रकला की बात करोगे, ठीक है ना, तो ध्यान में चित्रकला अगर देखा जाए, चित्रकला कहां पर किया जाएगा, चित्र अपन कहां बनाते हैं, ठीक है। तो देखो अगर बात करोगे घर पर, ठीक है, घर में, घर के फर्श पर, ठीक है, फर्श नीचे फ्लोर पे अगर देखा जाए तो अंगना में जी, आप आंगन पर, ठीक है, घर के दीवार पर, ठीक है, दीवार पर है, आंगन पे है, फर्श पर है। और अगर देखा जाए दरवाजे के आसपास, या फिर अगर देखा जाए खिड़की के आसपास, विंडो के आसपास, या अपन यहाँ पे क्या करते हैं, चित्रकारी करते हैं, ठीक है ना, कहाँ, ठीक है। साथ ही साथ कभी कभी अपन क्या करते हैं, बॉडी पे भी चित्रकारी करते हैं बेटा, ठीक है। बॉडी पे जो चित्रकारी करते हैं उसको अपन क्या कहते हैं, गोदना, टैटू, याद रहेगा टैटू का। तो ध्यान में गोदना भी अपने आप में क्या है, चित्रकारी है, जो जो अपन कहाँ पे करते हैं, बॉडी में करते हैं, इसको ध्यान देना। तो कहाँ चित्र चित्रकारी अपन कहाँ करेंगे, तो जैसे घर की बात करोगे तो घर में फर्श पर, आंगन पे, दीवार पे, दरवाजे में, खिड़की पे, या फिर शरीर की बात करोगे तो शरीर पे कहीं भी कर सकते हैं। क्या कहलाता है? गोदना। अब अगर देखा जाए किससे करते हैं, द्वारा, ठीक है यहाँ तक। तो ध्यान रखना, जो हमारे पास चित्रकला अगर देखा जाए घर पे, तो हम लोग कैसे करते हैं बेटा, नॉर्मल सा जो रंग रहता है मिट्टी का रंग कहते हैं, या फिर अगर देखा जाए आप मिट्टी से भी चित्रकारी करते हैं, या फिर अगर देखा जाए तो गोबर से भी अपन क्या करते हैं, चित्रकारी करते हैं, या फिर अगर देखा जाए आटे से, चावल आटा से भी अपन क्या करते हैं, चित्रकारी करते हैं। तो ध्यान रखना, अगर चित्रकारी की बात करोगे किससे करते हैं, तो ध्यान रखना बेटा सबसे पहले आटा से चित्रकारी करते हैं अपन, मिट्टी से भी चित्रकारी करते हैं, विभिन्न प्रकार के मिट्टी के रंग से भी चित्रकारी करते हैं, याद रहेगा, ठीक है। आ, गोबर से भी चित्रकारी करते हैं, ठीक है। तो याद रखना ये हमारे पास किससे चित्रकारी करते हैं वो हो गया, ठीक है। बाकी गोदना के लिए अलग से हमारे पास अपन मटेरियल बनाते हैं, केमिकल बनाते हैं, उससे गोदना कर लेते हैं। तो देखो बेटा चित्रका चित्रकला आज चित्रकारी ये कहाँ पर किया जाता है, किससे किया जाता है, ये मैंने बता दिया। अब इसके अंदर का छत्तीसगढ़ राज्य में महत्वपूर्ण चित्रकारी कौन कौन सा है, तो ध्यान रखना बेटा छत्तीसगढ़ राज्य में जो महत्वपूर्ण चित्रकारी है अगर उसका मैं नाम आपको बता दूं तो देखो सबसे पहला आप लोग नाम जानते होंगे सवनाही। सवनाही चित्रकारी सावन के महीने में, सावन का महीना भूत प्रेत का महीना माना जाता है, ये आपको पता होगा, क्लियर है। तो हमारे पास सावन का जो महीना है छत्तीसगढ़ राज्य में भूत प्रेत का महीना माना जाता है, ठीक है ना। तो ध्यान ये जो इसी से बचने के लिए जो महिलाएं हैं, मैं बताऊंगा इसको क्या करते हैं, घर को क्या करते हैं, गोबर से कवर अप कर देते हैं, उसको अपन सवनाही कहते हैं। फिर अगर देखा जाए आठे कन्हैया है, आठे कन्हैया मतलब ठीक है, ये भादो महीने में जो कृष्ण जन्माष्टमी इस दिन किया जाएगा, आठे कन्हैया हो गया। आगे अगर देखा जाए हर तालिका, हर तालिका चित्रकारी ये तीज के समय किया जाता है, ठीक है। अगला हमारे पास है नोह डोरा, नोहडोरा चित्रकारी जब अपन नया घर बनाते हैं मिट्टी का तो उसमें सूखी मिट्टी से विभिन्न प्रकार की आकृति बनाते हैं, उसको नोहडोरा कहते हैं। आगे अगर देखा जाए सवनाही हो गया, आठे कन्हैया हो गया, हर तालिका हो गया। अगला हमारे पास है गोवर्धन चित्रकारी, ठीक है, गोवर्धन चित्रकारी गोवर्धन पूजा के दिन करेंगे अपन। अगला आपको याद रखना हाथा हो गया। तो याद रखना ये सब क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य के महत्वपूर्ण चित्रकारी के बारे में जानकारी है, ठीक है ना, इतना क्लियर है। और भी अपन पढ़ेंगे तो ध्यान रखिए, ये हमारे जैसे सवनाही तो गोबर से करेंगे, आठे कन्हैया मिट्टी के रंग से करेंगे, हरतालिका चित्रकारी रंग से, नोडोरा मिट्टी से करेंगे, गोवर्धन गोबर से करेंगे, हाथा, ठीक है। या फिर अगर देखा जाए एक हमारे पास है चौक, जैसे बोलते हैं ना चौक पूरते हैं, ये भी चित्रकारी है, ये सूखे चावल आटे से या फिर गीले चावल आटे से किया जाता है। ये अपन बताऊंगा मैं जैसे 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 क्वेश्चन कराऊंगा। बात करते हैं शिल्पकला की बात करते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान देना शिल्पकला में अपन क्या करते हैं, याद रखना यहाँ पर एक नवीन वस्तु का निर्माण होता है। शिल्पकला के अंतर्गत अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, एक नवीन वस्तु का निर्माण होता है। अब वस्तु का निर्माण किससे होगा, कैसे होगा, तो ध्यान रखना या तो मिट्टी से होगा तो मिट्टी शिल्प कहलाएगा, धातु से होगा तो मेटल क्राफ्ट या फिर धातु शिल्प कहलाएगा, ठीक है, लक, लकड़ी से होगा तो काष्ठ शिल्प कहलाएगा, हो सकता है बांस से करा जाए तो बांस शिल्प कहलाएगा, बराबर यहाँ तक। तो ध्यान देना अगर देखा जाए जो शिल्पकला की बात करोगे तो शिल्पकला के अंतर्गत क्या होता है, वस्तु का निर्माण होता है। वस्तु या तो अपन मिट्टी से आ, मिट्टी शिल्प हो जाएगा, धातु शिल्प हो जाएगा, काष्ठ शिल्प हो जाएगा, साथ ही साथ बांस शिल्प हो जाएगा, बराबर। यहाँ तक ये हमारे पास क्या है, ध्यान देना बेटा, ये हमारे पास है शिल्पकारी के अंतर्गत महत्वपूर्ण जानकारी, ठीक है ना। इतना क्लियर हुआ, ठीक है। तो ध्यान इसी को लेकर के आज अपन क्या करने वाले हैं, प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है। यहां तक अगर किसी, किसी बच्चे को कोई समस्या, कोई डाउट हो तो प्लीज आप लोग कमेंट करके आ, बता सकते हो, ठीक है ना। चलो प्रश्न नंबर एक अपन लेते हैं। पहला हमारा याद रखना, पहला हमारा काम क्या है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ो भाई, सबके सब प्रश्न को अच्छे से पढ़ो तो एक बार। चलो तो प्रश्न क्या लिखा है, इस राज्य की, ठीक है ना, इस राज्य की निम्नलिखित में से कौन सी शिल्पकला भ्रष्ट मोम पद्धति, जिसको लुप्त मोम पद्धति के उपयोग के लिए जानी जाती है, बताइए भाई कमेंट करके आप लोग, ठीक है। आप लोग बताइए इसका उत्तर क्या होगा, समझ में आया? इस राज्य की निम्नलिखित में से कौन सी शिल्पकला भ्रष्ट मोम पद्धति के उपयोग के लिए जानी जाती है, ठीक है। काष्ठ शिल्प, प्रस्तर शिल्प, लौह शिल्प या घड़वा शिल्प, ठीक है ना। तो ध्यान रखना बेटा, इसका उत्तर आपको मिलेगा एग्जैक्ट घड़वा शिल्प। क्या मिलेगा? घड़वा शिल्प। आइए समझते हैं घड़वा शिल्प क्या है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, सबसे पहला यहाँ पे पहला पॉइंट हमारे पास क्या है, घड़वा शिल्प, ठीक है, घड़वा शिल्प, ठीक है ना। देखो जो घड़वा शिल्प है ये अपने आप में धातु शिल्प है, याद रहेगा। जो हमारे पास घड़वा शिल्प है धातु शिल्प का एक उदाहरण है या फिर धातु शिल्प का एक भाग है, ठीक है ना। यहाँ तक अगर देखा जाए धातु में हमारे पास कौन सी सामग्री, कौन सा मटेरियल यूज होता है, ध्यान रखना बेटा इसमें होता है पीतल, एक सेकंड रुकना, सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे रहेगा कांसा, कांसा के साथ साथ रहेगा पीतल, और पीतल के साथ साथ क्या रहेगा, रागा रहेगा। ये तीन हमारे पास मेटल है जिसका उपयोग हम लोग किसमें करते हैं, घड़वा शिल्प में करते हैं, बराबर। यहां तक आगे अगर देखा जाए प्रक्रिया क्या होती है, प्रक्रिया क्या होती है, तो प्रक्रिया याद रखना बेटा मोम क्षय प्रक्रिया, मोम क्षय पद्धति के आधार पर हम लोग क्या करते हैं, घड़वा शिल्पकारी करते हैं, ठीक है। अब कैसे करते हैं, तो ध्यान रखना, सपोज हमें कुछ मूर्ति बनानी है भाई, किसका, अगर मेटल का कुछ, सपोज कांसे की कोई मूर्ति बनानी है हमें, ठीक है ना। तो ध्यान रखना पहले अपन क्या करते हैं, उस मूर्ति का डिजाइन बनाते हैं, किससे, प्लास्टिक से, मोम से बनाते हैं, बराबर। उसके बाद क्या करते हैं, ये जो हमारे पास मटेरियल है उसका अपन क्या करते हैं, उसके ऊपर लेयर डाल देते हैं, ठीक है यहाँ तक। तो यहाँ तक यही प्रक्रिया क्या कहलाती है बेटा, मोम क्षय प्रक्रिया कहलाती है, बराबर यहाँ तक। आगे किस क्षेत्र में, छत्तीसगढ़ में जो हमारे पास धातु शिल्प है ये ज्यादातर, या फिर घड़वा शिल्प किस क्षेत्र पे, तो ध्यान रखना इसका प्रचलन ज्यादातर आपको मिलेगा बस्तर में, कोंडा, बस्तर क्षेत्र पे, विशेष रूप से बस्तर और साथ ही साथ कोंडा गांव पे, याद रहेगा।
जो घड़वा शिल्प है इसके लिए कौन सी जाति प्रसिद्ध है? तो ध्यान देना ये शिल्प छत्तीसगढ़ में ज्यादातर घड़वा जाति के लोग करते हैं, घड़वा, इसलिए इस शिल्पकारी का नाम पड़ा है घड़वा शिल्प। बराबर यहां तक देख लो अच्छे से। घड़वा शिल्प धातु शिल्प का एग्जाम्पल है। सामग्री कांसा, पीतल, रागा, प्रक्रिया मोम छह प्रक्रिया, क्षेत्र बस्तर, कोंडागांव। जाति हमारे पास कौन सा है क्या बताओगे? घड़वा जाति। और याद रखना इसमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर देखा जाए कि घड़वा शिल्प के लिए बेटा हमारे पास सबसे महत्वपूर्ण कलाकार कौन हुए, तो ध्यान देना इसके लिए आपको याद रखना है जयदेव बघेल। जयदेव बघेल छत्तीसगढ़ राज्य में घड़वा शिल्प के सबसे सुप्रसिद्ध कलाकार हुए। इसके अलावा मानिक घड़वा, शंकर है, विश्राम है, हलाल है, ये जितने भी कलाकार हैं इनका संबंध किससे है? घड़वा शिल्प से। बराबर यहां तक। तो देखो हमने जो प्रश्न नंबर एक लिया था कि छत्तीसगढ़ राज्य की निम्नलिखित में से कौन सी शिल्पकला में भ्रष्ट मोम पद्धति का उपयोग करते, उत्तर क्या हो जाएगा? घड़वा शिल्प। क्लियर है? समझ, I hope समझ में आया होगा। प्रश्न नंबर एक घड़वा शिल्प क्या है ये मैंने पूरा आपको बता दिया है, समझ में आया यहां तक? इसको प्लीज देखिएगा। इसके बाद अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर रुख करते हैं। ठीक है, देखो प्रश्न है घड़वा शिल्प बनाया जाता है, अभी मैंने मटेरियल बताया था भाई। देखो लोहा होता है क्या? नहीं। रागा, कांसा, पीतल, ऑप्शन में एक दो तीन है क्या कहेंगे? बिल्कुल। तो इसलिए याद रखिएगा इसका उत्तर आपको क्या मिलेगा बेटा? तो ध्यान रखना प्रश्न नंबर दो का उत्तर आपको मिलेगा, अभी मैंने बताया भी घड़वा शिल्प में किस प्रकार के मटेरियल, किस प्रकार के धातु का उपयोग किया जाता है। तो ध्यान देना एक हमारे पास है पीतल, दूसरा हमारे पास है कांसा, तीसरा हमारे पास कौन सा है? रागा। ठीक है, यहां तक याद रहेगा। तो ये हमारे पास घड़वा शिल्प कौन सी जाति इसके लिए संलग्न है? तो घड़वा जाति के लोग संलग्न है। बराबर यहां तक इसको याद रखिएगा भाई, ठीक है ना। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री तीन में चलते हैं। कोंडागांव किस लिए प्रसिद्ध है? अभी मैंने बताया था, क्षेत्र भी बताया था, ठीक है ना। तो जो कोंडागांव है बांस शिल्प के लिए प्रसिद्ध है क्या? नहीं। काष्ठ शिल्प के लिए प्रसिद्ध है क्या? नहीं। लौह शिल्प के लिए प्रसिद्ध है क्या? तो उत्तर क्या बचेगा? घड़वा शिल्प। याद रहेगा, मैंने बताया था कि कोंडागांव, या फिर अगर प्रश्न पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में घड़वा शिल्प के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा है, तो क्या बताओगे? कोंडागांव। याद रखना टोटल हमारे पास चार क्षेत्र बहुत फेमस है, उनमें से एक हमारे पास कौन सा है? कोंडागांव है बेटा। क्लियर है यहां तक? देख लो अच्छे से, ये हमारे पास क्या हो गया, घड़वा शिल्प से संबंधित दो से तीन मैंने प्रश्न बता दिए, सामग्री बता दिया, ठीक है। यहां तक आगे चलते हैं। इसके बाद आगे हमारे पास है बेल धातु या बेल मेटल से निर्मित वस्तु को आमतौर पर क्या कहते हैं, कौन सा वस्तु कहते हैं बताइए भाई। याद रखना बेल मेटल, याद रखना ये भी अपने आप में अगर देखा जाए तो धातु शिल्प का ही एग्जाम्पल है बेल मेटल, याद रहेगा। ध्यान रखना हमारे पास बेल मेटल है, ये भी अपने आप में क्या है, धातु शिल्प का एग्जाम्पल है। और इस शिल्प का नाम क्या बेटा? ढोकरा शिल्प। क्या है? ढोकरा शिल्प, बराबर, याद रखना, ठीक है। और जो ढोकरा शिल्प है याद रखिएगा, इसी को अपन क्या बोलते हैं, बेल मेटल शिल्प भी कहते हैं। क्लियर है यहां तक? देख लो अच्छे से। इसलिए जो प्रश्न नंबर चार है उसको अच्छे से पढ़ो, क्या लिखा है वहां पे, देख लो बेटा क्या लिखा है, तो ध्यान देना जो हमारे पास बेल मेटल से निर्मित धातु को अपन क्या कहते हैं, याद रहेगा। तो ध्यान देना इसको अपन क्या कहते हैं, ढोकरा शिल्प कहते हैं। कौन सा शिल्प कहते हैं? ढोकरा शिल्प, या तो इसी को अपन घड़वा भी कह सकते हैं, याद रखना। ढोकरा शिल्प बोलो या फिर घड़वा शिल्प बोलो, याद रहेगा। वो बेल मेटल धातु का उपयोग किया जाता है, ठीक है जी, आया समझ में, ठीक है। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर आते हैं। झारा, ध्यान देना ये भी अपने आप में धातु शिल्प का ही एक प्रकार है झारा। झारा छत्तीसगढ़ राज्य के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है, बराबर यहां तक। तो ध्यान देना हमारे पास झारा शिल्प की अगर बात करोगे, ठीक है ना, ध्यान देना, बात करते हैं झारा शिल्प, इसका मैं थोड़ा सा डिटेल बता देता हूं। झारा शिल्प, ठीक है जी। तो देखो जो हमारे पास झारा शिल्प की अगर बात करोगे ना, तो झारा शिल्प भी छत्तीसगढ़ में बेटा धातु शिल्प का एक एग्जाम्पल ही है। धातु शिल्प का ही क्या है, एक रूप है झारा शिल्प, बराबर यहां तक। ध्यान देना छत्तीसगढ़ में कौन सा क्षेत्र झारा शिल्प के लिए प्रसिद्ध है, तो याद रखना रायगढ़ जिला। जो प्रदेश का रायगढ़ क्षेत्र है वो किसके लिए प्रसिद्ध है, झारा शिल्प के लिए क्या है, प्रसिद्ध है, बराबर यहां तक। जाति अगर देखा जाए कौन से जाति के लोग संलग्न है, क्योंकि जाति इसमें याद रखना है झारा जाति, ठीक है। आगे अगर देखा जाए इसमें कौन सी सामग्री उपयोग होती है, तो ध्यान रखना इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पीतल है। जैसे घड़वा में सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, कांसा था, तो जो हमारे पास झारा शिल्प है इसमें पीतल है, पीतल के बाद सेकेंडरी में कांसा को याद रखना है, ठीक है यहां तक ये हमारे पास है। आगे अगर देखा जाए प्रमुख कलाकार कौन हुए झारा शिल्प से, तो ध्यान रखना बेटा गोविंद राम झारा, गोविंद राम झारा। अगला है रामलाल झारा। अगला हमारे पास कौन सा है, रामलाल झारा, बराबर यहां तक क्लियर है, समझ में आया क्या बोला मैंने? तो देख लो बेटा ये हमारे पास क्या है, झारा शिल्प से जुड़ी हुई जानकारी है, ठीक है। तो बताइए भाई, चलो अब इस बेसिस पे क्वेश्चन नंबर पांच को पढ़िए, बताइए झारा जो शिल्प है उस आ, उसके लिए प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा है, तो बताइए सरगुजा होगा क्या, नहीं। बस्तर होगा क्या, नहीं। रायपुर होगा क्या, नहीं। तो इससे उत्तर आपको क्या मिलेगा, रायगढ़। क्या मिलेगा बेटा, तो क्या बताओगे, रायगढ़ मिलेगा, बराबर यहां तक। तो झारा शिल्प का डिटेल मैंने बताया था आपको। झारा शिल्प के लिए प्रसिद्ध है हमारे पास क्षेत्र कौन सा होगा, रायगढ़, याद रहेगा। कौन सी जाति के लोग, झारा जाति के लोग, इसलिए इस शिल्प का नाम क्या हुआ हमारे पास, झारा शिल्प, ठीक है यहां तक। और क्षेत्र हमारे पास रायगढ़ रहेगा। धातु आ, कौन से मेटल उपयोग होते हैं, तो याद रखना प्राइमरी में पीतल, सेकेंडरी में क्या याद रखोगे, कांसा को याद रखोगे, बराबर यहां तक, ठीक है भाई। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह की ओर। प्रश्न को पढ़िए, छत्तीसगढ़ के सरगुजा में कौन सी जाति धातु मूर्ति कला का कार्य करते हैं? याद रखना यहां पर भी धातु से पर मूर्ति बनाते हैं तो वह धातु शिल्प का एग्जाम्पल है। तो कौन सी जाति के लोग करते हैं? घड़वा तो बस्तर में है, झारा तो रायगढ़ में, क्या बचा, मलार। ध्यान में इसका एग्जैक्ट उत्तर क्या मिलेगा, मलार, याद रहेगा। ध्यान देना अगर ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स था। तो अगर आपको पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में धातु शिल्प के बारे में बताइए, धातु शिल्प के लिए हमारे पास क्या क्या है, तो देखो बेटा धातु शिल्प में मैंने बताया था, धातु शिल्प में आपको तीन चीजें याद रखनी है। एक आपको घड़वा शिल्प याद रखना है, एक आपको झारा शिल्प याद रखना है और एक आपको मलार शिल्प याद रखना है। घड़वा शिल्प, झारा शिल्प, मलार शिल्प, बराबर यहां तक इतना क्लियर है। घड़वा शिल्प के लिए प्रसिद्ध हमारे पास क्षेत्र है बस्तर। झारा शिल्प के लिए हमारे पास क्षेत्र कौन सा है? रायगढ़, ठीक है। और मलार शिल्प के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र हमारे पास कौन सा है? तो क्या बताओगे बेटा? सरगुजा। क्या मिलेगा? सरगुजा मिलेगा। इसको याद कर लो, क्लियर है। धातु शिल्प है तो देखो घड़वा शिल्प में कौन कौन सी धातु का उपयोग किया गया था, तो याद रखना बेटा मैंने बताया था प्राइमरी में कांसा हो गया, सेकेंडरी में पीतल हो गया और थर्ड में कौन हमारे पास रहेगा? रागा, ठीक है। रायगढ़ में जो झारा शिल्प है इसमें प्राइमरी में पीतल याद रखना और सेकेंडरी में क्या याद रखोगे? कांसा। यही चीज कहां उपयोग होता है तो क्या बताओगे? सरगुजा में, बराबर यहां तक। तो यह धातु शिल्प। और धातु शिल्प के अंतर्गत एक और याद रखिएगा लौह शिल्प, ये भी तो बेटा हमारे पास धातु शिल्प है। और लौह शिल्प के लिए छत्तीसगढ़ में कौन सी जनजाति प्रसिद्ध है तो क्या बताओगे? अगरिया, ठीक है, यहां तक क्लियर है बेटा। तो ये हमारे पास है धातु शिल्प से जुड़ा हुआ जानकारी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सेवंथ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवंथ क्या है, देखो ध्यान से पढ़िए। निम्नांकित में से कौन सी जनजाति बांस बर्तन नहीं बनाती है, मतलब बांस से बर्तन नहीं बनाती है, ठीक है ना यहां तक। तो देखो बेटा अगर देखा जाए बांस शिल्प की बात करोगे, ठीक है ना, याद रखना बांस से अपन विभिन्न प्रकार के जैसे टोकरी बनाते हैं, सूपा बनाते हैं, ठीक है, पर्रा बनाते हैं, ठीक है, यहां तक झाड़ू भी बनाते हैं, क्लियर है, आ, फर्नीचर भी बनाते हैं बांस से अपन, समझ में आया, झूला भी बनाते हैं। तो ध्यान रखना हमारे पास बांस शिल्प है, ठीक है, जो हमारे पास बांस शिल्प है याद रहेगा। ध्यान रखना हमारे पास बांस शिल्प बेटा, इसमें सबसे देखा जाए जो जनजाति है वो याद रखना आपको कमार, कमार के बाद दूसरा आपको याद रखना है कड़रा, कड़रा के बाद अगला आपको याद रखना है बसोड़, बसोड़ के बाद अगला आपको याद रखना है धनवार, धनवार के बाद अगला आपको याद रखना है बिरहोर। तो ध्यान रखना बेटा ये पांच ऐसी जनजाति है जिनका जो क्या करते हैं बांस से जुड़े व्यवसाय करती है। लेकिन प्राइमरी में अगर देखा जाए, प्राइमरी में बेटा आपको याद रखना है कमार। कौन सी जनजाति का जीविकोपार्जन का सोर्स बांस है तो क्या बताओगे? कमार है, बराबर यहां तक, ठीक है। उसमें आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। निम्नांकित में से कौन सी जनजाति बांस बर्तन नहीं बनाती है? कमार बनाती है, धनवार बनाती है, कंडरा बनाती है, कंवर बनाती है कि नहीं? कंवर का मेन काम आपने पढ़ा होगा जनजाति के टाइम सैन्य कार्य, इन लोग सेना में, इंडियन आर्मी में ज्यादा कार्य करना पसंद करते हैं और छत्तीसगढ़ में एकमात्र है जनजाति जो ज्यादातर सेना में आ, सेना में काम करती है। तो याद रखना इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, डी होगा बेटा। ठीक है यहां तक, ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ में आते हैं, छींद पत्ते से चटाई और टोकरी कौन बनाते हैं? याद रहेगा, छींद के पत्ते से चटाई और टोकरी बनाने का कार्य कौन करती है? तो याद रखिएगा छींद के पत्ते से जो हमारे पास छिंद शिल्प है, छिंद पत्ता शिल्प, ठीक है, ध्यान रखना छत्तीसगढ़ में इस कार्य के लिए ज्यादातर पारधी जनजाति संलग्न है और जो पारधी जनजाति है इसी अपन क्या कहते हैं, शिकारी जनजाति कहते हैं। समझ में आया बेटा? इसलिए इसका उत्तर कमार होगा क्या नहीं, कंडरा होगा क्या नहीं, सौता होगा क्या नहीं, तो उत्तर क्या हो जाएगा, शिकारी। इसका मतलब है प्रश्न नंबर आठ का उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा बेटा। समझ में आया? कोई भी समस्या है, कोई भी दिक्कत तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा बेटा। क्लियर है यहाँ तक? देख लो अच्छे से। छीन पत्ता शिल्प के लिए कौन सी जनजाति संलग्न है, तो क्या बताओगे, पारधी। पारधी को अपन और किस नाम से जानते हैं, शिकारी के नाम से जानते हैं, बराबर। यहाँ तक देखा होगा, चटाई बना देखा होगा, टोकरी देखा होगा, उस कभी कभी अपन कुछ गुलदस्ता भी बना सकते हैं, बस सकते हैं आपको आना चाहिए बनाने, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर आते हैं, प्रश्न नंबर नौवें की ओर आते हैं, ठीक है ना। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रजवार भित्ति शिल्प और दीवार अंकन कला छत्तीसगढ़ के किस अंचल से संबंधित है, बराबर यहां तक याद रहेगा। देखो भाई, जो हमारे पास अगर देखा जाए रजवार भित्ति शिल्प, यही है ना जी, ध्यान देना, जो हमारे पास रजवार भित्ति शिल्प है, अगर देखा जाए इसका जो प्रचलन है किस क्षेत्र में ज्यादा है, तो ध्यान देना बेटा इसका प्रचलन छत्तीसगढ़ के सरगुजा में ज्यादा है। याद रहेगा, रजवार भित्ति जो शिल्प है वो सरगुजा में ज्यादा फेमस है। दूसरा अगर देखा जाए जो हमारे पास रजवार भित्ति शिल्प, याद रखना ये छत्तीसगढ़ में जो मिट्टी शिल्प कला है, मिट्टी शिल्प का एक रूप है, मिट्टी शिल्प का ही क्या है, रूप है। मिट्टी शिल्प के अंतर्गत आता है रजवार भित्ति शिल्प, बराबर। अब इसके अंतर्गत क्या करते हैं, इसके अंतर्गत जो सरगुजा के स्थानीय लोग हैं वो घर के मुख्य द्वार पर या या घर के खिड़की पर, समझ में आया, घर के मुख्य द्वार पर या फिर घर के खिड़की पर इन लोग क्या करते हैं, मिट्टी से, ठीक है, मिट्टी से विभिन्न आकृति बनाते हैं, निर्मित करते हैं, बराबर। यहां तक क्लियर है, इसको याद रखिएगा। तो ध्यान दीजिए हमारे पास है रजवार भित्ति शिल्प से जुड़ा हुआ जानकारी। रजवार भित्ति शिल्प ज्यादातर कहां फेमस है? सरगुजा पे। किसका एग्जाम्पल है? मिट्टी शिल्प का एग्जाम्पल है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अंतर्गत घर के मुख्य द्वार पर या फिर खिड़की पे मिट्टी से विभिन्न क्या करते हैं, आकृति बनाते हैं, ठीक है ना। ये हमारे पास क्या है? रजवार भित्ति शिल्प, ठीक है। चलो प्रश्न नंबर किसमें आए थे अपन? नौ नौवें पे आए थे। इसका प्रश्न बनाते हैं, उत्तर क्या होगा देखते हैं। रजवार भित्ति शिल्प और दीवार अंकन कला छत्तीसगढ़ के अंचल में संबंधित है। कबीरधाम है क्या? नहीं। गरियाबंद है क्या? नहीं। रायगढ़ है क्या? नहीं। अभी मैंने बताया तो उत्तर क्या हो जाएगा? सरगुजा, इसलिए याद रखिएगा। बताइए बेटा प्रश्न नंबर नौ का उत्तर क्या हो जाएगा हमारे पास? डी हो जाएगा, ठीक है। I hope ये समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे अगर देखा जाए क्वेश्चन नंबर दसवें में आते हैं। छत्तीसगढ़ में शिल्प कला, शिल्प कला या सेल वर्क का स्थानीय नाम क्या है? शिल्प कला या सेल वर्क, समझ में आया ना? देखो क्या है, समझते हैं। देखो बेटा यहाँ पे लिखा लिखा है शिल्प कला या इसी को अपन कहते हैं सेल वर्क। याद रखना ये बेटा ये कुछ नहीं है, भारी भरकम शब्द लग रहा होगा। ये छत्तीसगढ़ में अगर देखा जाए प्रमुख रूप से जो कौड़ी शिल्प है, कौड़ी जानते हो जी, तेरी पास खेला बचपन में कौड़ी, बराबर यहां तक। तो ध्यान दीजिए कौड़ी शिल्प का एक रूप है, बराबर यहां तक। ज्यादातर इस शिल्पकारी के अंतर्गत अपन क्या बनाते हैं, या तो आभूषण बना देंगे या फिर सजावट का काम करते हैं। मतलब याद रखना इसके अंतर्गत हम लोग डेकोरेट करने का प्रयास करते हैं, सजावट का काम करते हैं, बराबर यहां तक। और ज्यादातर ध्यान रखना छत्तीसगढ़ में जो एक समाज है बंजारा जनजाति, जो हमारे पास बंजारा जाति के जो लोग हैं वो ज्यादातर अगर देखा जाए शिल्प, जो शिल्प कला है, जो कौड़ी शिल्प है, ये इस कार्य में संलग्न है, बराबर यहां तक। इस बात को आपको ध्यान देना है, क्लियर बेटा, इसको ध्यान देना है। हमारे पास क्या है? शिल्प कला, ठीक है। आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। तो अभी तक हमने दस प्रश्न देख लिए और सबों का संबंध किससे था, तो क्या बताओगे? शिल्पकला से था, ठीक है। यहां तक आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। आगे प्रश्न, नया प्रश्न लेते हैं, देखो ध्यान से। छत्तीसगढ़ में हस्तशिल्प और कला से संबंधित कार्यों में बारी जाति का हस्तशिल्प का कार्य कौन सा है? बराबर यहां तक देख लो अच्छे से। जो बारी जाति है वो कौन सा हस्तशिल्प का कार्य करती है? देखो बेटा ध्यान से, आगे नहीं देख लो, जो बारी जाति के लोग हैं वो कौन सा शिल्पकला के कार्य में संलग्न है? आपके पास समय है बेटा, चलो कमेंट करके बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो प्रश्न नंबर ग्यारह है कि छत्तीसगढ़ में हस्तशिल्प और कला से संबंधित कार्यों में जो बारी जाति है, याद रहेगा, बारी जाति कौन सा हस्तशिल्प का कार्य करती है? जल्दी बताइए भाई, फटाफट बताइए, कमेंट करके बताइए, ठीक है ना, जल्दी बताइए, ठीक है भाई। ध्यान देना, जो बारी जाति के लोग हैं ना बेटा, याद रखिएगा, इन लोग ना इसका उत्तर आपको मिलेगा ए, उत्तर क्या मिलेगा? ए, दोना पत्तल निर्माण करते हैं, याद रहेगा दोना पत्तल, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में कौन सी जाति के लोग हैं जो दोना पत्तल से दोना पत्तल से शिल्पकारी करते हैं? याद रखिएगा बारी जाति, ठीक है। यहां तक इसको प्लीज याद रखिएगा, क्लियर है बेटा? यहां तक देख लो अच्छे से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बाद अगला अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर रुख करते हैं, ठीक है ना। देखो अभी तक शिल्पकला से संबंधित हमने प्रश्न बता दिए, अब शिल्पकला के साथ साथ अब आते हैं चित्रकला वाले टॉपिक पे, ठीक है ना। चित्रकला पे अगर देखा जाए, प्रश्न पढ़ो बोले, छत्तीसगढ़ की लोक चित्रकला के संबंध में सत्य कथन क्या है? आपके पास चार ऑप्शन है। लोक चित्रकला के संबंध में सत्य कथन क्या, अभी मैंने बताया था जी, ठीक है ना, कि चित्रकला कहां करते हैं, घर के दीवार पे, फर्श पे, आंगन में, बताया था ना मैंने, ठीक है। पहला ऑप्शन है चित्रकला के संबंध में सत्य कथन को पहचानना है, ठीक है। पहला, लोक चित्रकला कपड़े के विशाल पट पर तैयार की जाती है, कपड़े के विशाल पट पर तैयार किया जाता है, सही कि गलत है? नहीं। लोक चित्रकला ग्रामीण घरों की दीवारों पर की जाती है, कुछ हद तक सही है, सही है कि नहीं? ठीक है। लोक चित्रकला मंदिरों पर कुरेदी गई मूर्ति शिल्पकला में, आ, से में निहित है? नहीं। लोक चित्रकला सार्वजनिक इमारतों पर उकेरी जाती है, केवल बेटा ये अपने घर पे भी हो सकता है, याद रहेगा, इसलिए ये ऑप्शन में सेटिस्फाई नहीं करता है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? प्रश्न उत्तर नंबर बी होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा कि लोक चित्रकला ग्रामीण घर के दीवारों पर की जाती है, घर के दीवार पर होगा, फर्श पर होगा, आंगन पर होगा, बराबर याद तक इस बात को याद रखना है, क्लियर है। तो ये हमारे पास है लोक चित्रकला के संबंध में महत्वपूर्ण प्रश्न, समझ में आया जी? ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह के बाद अगला पर आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे, तेरह पे आते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। हरियाली अमावस को, वही हरेली भी याद रखना कि छत्तीसगढ़ की महिलाएं घर के मुख्य द्वार की दीवारों पर गोबर से क्या बनाती है, बराबर यहां तक। तो ध्यान रखना बेटा, चित्र मैंने बताया था जैसे हमारे पास कोई भी घर है, कोई भी घर है, ठीक है ना, तो ध्यान रखना घर से लोग क्या करते हैं, गोबर से ऐसे कवर अप करते हैं, चार उंगली में पकड़ लेंगे लोग, फिर क्या करते हैं उसको कवर करते हैं पूरे घर को, बराबर, ठीक है। और यहाँ पे किसी की आकृति बना देते हैं। तो ध्यान रखना वो चित्रकारी नोडोरा है क्या? नहीं। पग चिन्ह है क्या? नहीं। भित्ति चित्र क्या? नहीं। तो क्या है उत्तर में? सवनाही। ध्यान रखना सवनाही अपने आप में क्या है, एक चित्रकारी है, याद रहेगा। सवनाही क्या अपने आप में चित्रकारी है जो गोबर से किया जाता है। गोबर से कहां पर किया जाता है? दीवार पर। और कौन करती है? घर की जो महिलाएं हैं वही करती है, याद रहेगा। देख लो सवनाही क्या है, अपने आप में एक चित्रकारी है जी, समझ में आया? चित्रकारी का एग्जाम्पल है, लोक चित्रकारी है। किससे किया जाता है? गोबर से किया जाता है। कहां पर किया जाता है? घर के दीवार, घर के बाहरी दीवार पर, अंदर में नहीं भाई, घर के बाहरी दीवार पर किया जाएगा। कौन करेगा? तो ध्यान रखना केवल घर की महिलाएं करती है, पुरुष नहीं करते।
महिलाएं करती है, बराबर। यहां तक ये हमारे पास क्या हो जाएगा? सवनाई। इसका उद्देश्य है, देखो सावन का महीना ग्रामीण क्षेत्र पे एक प्रकार से जादू टोना, ठीक है, से आ, माना जाता है, से भरपूर माना जाता है, बराबर। इसी सब इसी सब विपत्ति से अपने घर को बचाने के लिए महिलाएं क्या करती है, ये चित्रकारी का उपयोग करती है ताकि जो भूत प्रेत है, जो बाहरी हवा है, जो जादू टोना है, उससे घर के अंदर तक प्रवेश ना कर सके, ठीक है ना। इसलिए जो महिलाएं होती है वो गोबर को पकड़ती है और अपने घर को क्या करती है, चारों ओर से कवर कर देती है, ठीक है। इस चित्रकारी को अपन क्या कहते हैं बेटा? सवनाई चित्रकारी कहते हैं। आगे भाई समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो अभी तक हमने तेरह प्रश्न कर लिए जी, ठीक है ना। अब तेरह के बाद आएगा चौदह। अब चौदह प्रश्न क्या है उसको भी देख लेते हैं अपन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं, ठीक है। छत पहले पढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य में प्रसिद्ध आठे कन्हैया, अभी बताया था जी मैंने, आठे कन्हैया चित्रकारी किसकी जन्मकथा का चित्रण करता है? अब बताओ भाई, यहां पे लिखा है आठे कन्हैया। आठे कन्हैया जो चित्रकारी है छत्तीसगढ़ राज्य में कृष्ण जन्माष्टमी के दिन, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन किया जाता है। अब कृष्ण जन्माष्टमी पर वो कब मनाते हैं? भादों के माह में मनाते हैं। भादों में कब मनाते हैं? तो याद रखना कृष्ण पक्ष के में मनाते हैं। कृष्ण पक्ष में किस दिन मनाते हैं? आठवें दिन मनाते हैं। इसलिए इसको कृष्ण जन्माष्टमी कहते हैं, क्योंकि इस दिन भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था कृष्ण पक्ष के आठवें दिन, इसलिए कृष्ण अष्टमी कृष्ण जन्माष्टमी कहलाता है, बराबर, याद रखना। ये जो हमारे पास चित्रकारी है, ध्यान देना, ये घर के आंतरिक दीवार पर किया जाता है। कहां पर किया जाता है? घर के आंतरिक दीवार पर आठे कन्हैया चित्रकारी जाती है। इसमें मिट्टी का रंग लेते हैं बेटा, याद रखना, मिट्टी कलर बोलते हैं। और यहां पे श्री कृष्ण की आठ पुतली बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पुतली। कैसे? तो देख लो भाई, इस तरीके से आठ प्रकार के पुतली का क्या करते हैं लोग, निर्माण करते हैं। आप लोग सोच रहे हो कि हाथ कहां गया, तो ऐसे चार ऊपर और सेम बेटा याद रखना चार नीचे भी रहेगा, और बीच में क्या रहेगा, बीच में नाव बना दिया जाता है। आया समझ में? इस नाव में बैठ के आप बैकुंठ का सफर कर सकते हो, बैकुंठ जहां पे भगवान श्री नारायण रहते हैं, ठीक है ना, यहाँ तक। तो हम ये हमारे पास क्या है, आठवें कन्हैया चित्रकारी है। किससे किया जाता है? मिट्टी रंग से। किस पर? घर के दीवार पर। इसके अंदर का क्या बनाते हैं? श्री कृष्ण की आठ पुतली बनाते हैं। क्या बनाते हैं बेटा? तो क्या बताओगे? श्री कृष्ण की आठ पुतली का निर्माण किया जाता है। आया समझ में? इस बात को आपको याद रखना, ठीक है बेटा। तो देख लो अच्छे से, प्रश्न का उत्तर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं। फोर्टीन क्या है तो देख लो, आठवीं कन्हैया चित्रकारी में किसकी जन्मकथा का चित्रण होता है? गणेश नहीं, शिव जी नहीं, कृष्ण जी बिल्कुल, राम जी नहीं। इसलिए याद रखना क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास कौन सा है, फोर्टीन है। इसका उत्तर क्या मिलेगा आपको? सी मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा? सी मिलेगा, बराबर। यहां तक इसको याद रखिएगा, ठीक है।
फोर्टीन के बाद अगला आते हैं अपन फिफ्टीन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर किसमें आते हैं? फिफ्टीन में आते हैं, पंद्रह में आते हैं, ठीक है ना। देखो भाई अच्छे से रीड करो। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है देखो ध्यान से। छत्तीसगढ़ राज्य में महानदी के आसपास के किनारों पर बसे गांवों में कौन सी चित्रकला की जाती है? नोहडोरा करते हैं क्या? नहीं। आठे कन्हैया करते हैं क्या? नहीं। विवाह चित्र करते हैं क्या? नहीं। कि बालपुर चित्रकारी करते हैं? बताइए बताइए जल्दी से, इसका उत्तर क्या होगा, जल्दी बताइए भाई, सब लोग कमेंट करके बताओ इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ठीक है। तो ध्यान देना, जो हमारे पास महानदी के आसपास जो क्षेत्र है, याद रखना जो बालपुर है ये शक्ति में है, किस जिले में है? शक्ति में है, ठीक है। और ध्यान देना इसका उत्तर आपको मिलेगा ए मिलेगा। पंद्रह का उत्तर क्या मिलेगा बेटा? ए, बालपुर चित्रकारी। और ध्यान देना बाल जो बालपुर चित्रकला है इसके लिए छत्तीसगढ़ में कौन सी जाति प्रसिद्ध है? तो क्या बताओगे? चितेर जाति। कौन सी जाति प्रसिद्ध है? चितेर जाति। बराबर यहां तक क्लियर है? तो ध्यान देना जो बालपुर चित्रकला है इसके लिए कौन सी जाति प्रसिद्ध है? चित्र चित्र जो हमारे पास चितेर जाति है ये प्रसिद्ध है, याद रहेगा किस जिले में? शक्ति, ठीक है यहां तक। तो फिफ्टीन का उत्तर आपको क्या मिलेगा बेटा? याद रखना जो हमारे पास फिफ्टीन है इसका उत्तर आपको क्या मिलेगा? ए मिलेगा, बराबर यहां तक, ठीक है। ध्यान देना जो चितेर जाति के लोग छत्तीसगढ़ में उड़ीसा से आए हैं, इसलिए इसको उड़ीसा चित्रकारी भी कहते हैं जी। क्या कहते हैं? उड़ीसा चित्रकला भी या फिर चित्रकारी भी अपन क्या कहते हैं? कहते हैं। इसको बालपुर चित्रकला को अपन और किस नाम से जानते हैं? उड़ीसा चित्रकला के नाम से भी जानते हैं, बराबर यहां तक। इसको प्लीज ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बाद अगला अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आते हैं, सोलह में आते हैं, ठीक है ना, ठीक है। छत्तीसगढ़ में प्रसिद्ध किस चित्रकला की शैली को ओडिशा लोक चित्र शैली के नाम से भी जाना जाता है? अभी बताया था। इस प्रश्न का उत्तर आप लोग बताओ भाई। चलो प्रश्न नंबर जो सोलह है इसका उत्तर आप लोग बताओगे, जल्दी बताइए भाई। इसका उत्तर मैं नहीं बताऊंगा, ये कमेंट करके आप लोग ही बताओ, जल्दी बताओ कि भाई जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि भाई जो हमारे पास उड़ीसा चित्रकला जो है, लोक चित्रकला, इसको छत्तीसगढ़ में किस नाम से जानते हैं, ठीक है। I hope ये आप लोग बताओगे, होप नहीं बेटा, बताना ही है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आते हैं, जल्दी बताओ तो कोई डाउट है कि नहीं? हाँ भाई जल्दी बताइए। हाँ ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को रीड करो बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को रीड करो और बताओ कोई इसमें डाउट, आ, इसका उत्तर क्या होगा, चलिए बताओ तो। चलो, छत्तीसगढ़ की लोक चित्रकला निम्नलिखित है, मतलब आपको पहचानने की कौन छत्तीसगढ़ का लोक चित्रकला है। सवनाई है क्या? है, बिल्कुल है। नोडोरा है क्या? बिल्कुल है। आ, सिरपुर चित्रकला है क्या? कि घर श्रृंगार है क्या? बताइए भाई इसका उत्तर क्या होगा। तो प्रश्न नंबर सत्रह है, इसका उत्तर क्या होगा जल्दी बताइए।
चलिए बताइए भाई, कमेंट करके बताओ, सवनाही है क्या, नोडोरा है क्या, ये सिरपुर चित्रकला है कि घर सिंगार? ध्यान देना इसका उत्तर ना बेटा सिरपुर चित्रकला नहीं है, ठीक है, इसको ध्यान देना। बाकी इसका उत्तर आपको मिलेगा अबदा, दिख रहा है कहीं पे अबदा, कहीं पे दिख रहा है क्या? बिल्कुल, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर जो सी है वो प्रश्न नंबर सेवनटीन का उत्तर होगा। सवनाही के बारे में पढ़ लिया है, नोडोरा के बारे में, घर श्रृंगार भी अपने आप में क्या है, जैसे बताया था रजवार भित्ति शिल्प हो गया, ये सब क्या है, तो ये सब तो घर श्रृंगार का ही भाग है ना। अगला हमारे पास सिरपुर चित्रकला नहीं है बेटा यार, भला उसके जगह बालपुर चित्रकला हो सकता है, ठीक है, याद रखना इसको, ठीक है। अगला चलते हैं, इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह में आते हैं। आधुनिक चित्रकला के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध चित्रकार कौन है? ठीक है, तो ध्यान देना इसका उत्तर आपको मिलेगा प्रवीण शर्मा, याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर जो अठारह है, आधुनिक चित्रकला, ठीक है, जो हमारे पास आधुनिक चित्रकला है, याद रहेगा, ठीक है। आधुनिक चित्रकला के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे, सॉरी कौन है, तो क्या बताओगे? डॉक्टर प्रवीण शर्मा, ये रायपुर के हैं, महाकौशल कला विथिका से जुड़े हुए हैं। ये महाकौशल कला विथिका आपको मिलेगा रायपुर में, ठीक है, यहां तक इसको याद रखिएगा बेटा, क्लियर है, ठीक है। अब इसी के सहारे पर क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर किसमें चलते हैं, उन्नीस में चलते हैं और देखते हैं इसका प्रश्न का उत्तर जाने का प्रयास करते हैं, ठीक है भाई। गोदना आ गया, गोदना मतलब बॉडी पे होगा, शरीर पे होगा, टैटू। तो गोदना, गोदने का कार्य करने वाली जनजाति कौन सी है? गदबा है क्या, बैगा है क्या, कमार है क्या, ओझा है क्या? तो ध्यान देना इसका एग्जैक्ट उत्तर होगा ए। ध्यान देना गोदना अलंकरण का कार्य, गोदने का कार्य ओझा करती है, जो गोड़ की उपजाति है, ठीक है। कमार छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक बार, याद रहेगा, सर्वाधिक मैक्सिमम टाइम से भी सर्वाधिक बार गोदना अलंकरण का कार्य करवाती है। बैगा छत्तीसगढ़ में सबसे प्रिय गोदना जनजाति, मतलब गोदना इसमें सबसे प्रिय है, याद रहेगा। और ध्यान देना ये कंप्लीट बॉडी में जो हमारे पास बैगा जनजाति है संपूर्ण शरीर में क्या करती है, गोदना अलंकरण का कार्य करती है। कमार सर्वाधिक बार गोदना अलंकरण का कार्य करती है और जो बैगा जनजाति सर्वाधिक प्रिय गोदना जनजाति है। और साथ ही साथ जो बैगा है वो पूरे शरीर में गोदने का अलंकरण करवाती है। इसमें माथा गो, गोदना है, झैला गोदना है, इनका प्रचलन है किसमें, बैगा जनजाति में, बराबर। यहां तक इस बात को याद रखना है, क्लियर है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ठीक है। गोदना अगर देखा जाए इससे जुड़ा हुआ, इसमें बहुत सारी मान्यता है, ठीक है ना। अगला चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर बीस और ये आज का आखिरी प्रश्न होगा, निम्नलिखित जनजातियों में से अधिक गोदना प्रिय जनजाति क्या है बेटा? चलो बताओ, इसको कमेंट करके आप लोग खुद बताओगे। इनमें से जो मैंने चार जनजाति बताया है इसमें सबसे प्रिय गोदना प्रिय जनजाति कौन सी, यदि बताइए भाई, ठीक है, याद रहेगा। इसका उत्तर होगा डी, इसका उत्तर क्या होगा? डी होगा, बैगा, याद रहेगा, ठीक है, क्लियर है। देखो भाई आज हमने क्या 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 टॉपिक कवर किया है, कवर अप कवर, कवर किया है, ठीक है। आज ध्यान देना, जो हमने टॉपिक कवर किया वो क्या है, छत्तीसगढ़ में चित्रकला और छत्तीसगढ़ में शिल्पकला। क्लियर है यहां तक? इससे मैंने कुछ बेसिक टॉपिक भी बताए हैं, कुछ चीजें समझाने का प्रयास भी किया है, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ भी बेटा इस टॉपिक से संबंधित डाउट होगा प्लीज कमेंट कीजिएगा, या फिर अगर शनिवार को अपन मिलते हैं लाइव क्लास पे, डाउट क्लास पे, तो आपका जो भी शंका है, जो भी समस्या है, उसका समाधान करने का प्रयास अपन करेंगे, ठीक है यहाँ तक। तो ये था कला छत्तीसगढ़ में जो, जिसके अंतर्गत मैंने शिल्पकला और चित्रकला बताया। आने वाला जो वीडियो रहेगा उसमें मैं वाद्य यंत्र को लेके आऊंगा, उससे उसमें महत्वपूर्ण जो टॉपिक रहेंगे, जो प्रश्न रहेंगे वो भी अपन कराएंगे, ठीक है ना। तो बने रहिए, आज्ञा दीजिए, आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, कल फिर मिलते हैं नवीन ऊर्जा के साथ, ठीक है यहाँ तक। Thank you so much.